गुड मॉर्निंग बच्चो आज हम लोग कम्प्यूटर सब्जेक्ट से चैप्टर फूर का जो हमारा टॉपिक है कीबोर्ड एट्स फॉंक्शन कीबोर्ड के बारे में पढ़ेंगे और उसके फॉंक्शन के बारे में कि वह किस तरह कारे करता है ठीक है अब जैसे दिखें य वह क्या बन जाएगा कीबोर्ड के पार्ट का नाम सम कीज कोई भी बटन का नाम बनेंगे जैसे यह कैट है तो C लिखेंगे एपल है तो A लिखेंगे पैरोट है तो P लिखेंगे शीप है तो S लिखेंगे यह हमारा क्या बनेंगा C-A-P-S Caps अब यहां देखिए लायन से L औरेंज से O, Caps से C और K से काइट तो यह हमारा क्या बन जाएगा कौन सा की Caps Lock Key ठीक है तो आप लोगों को करना क्या है यह पिक्चर देखें उसके फस्ट लेटर लिखने है और वो क्या बन जाएगा एक कीज का नाम ठीक है तो आइस चाप्टर को हम समझते है यह आप लो different types of keys इसमें बहुत तरह के बटन होते हैं these keys are used to type letters, numbers and special characters और यह जो keys है buttons है उसका उप योग हम लोग letters को type करने में number या फिर को special character या चिन जो होता है उसको type करने के लिए करते है whatever we type through a keyboard appears on the monitor अब हम लोग keyboard से जो भी type करेंगे वो कहां दिखेगा हमारे monitor में दिखेगा अब यहां देखिए एक keyboard has three types of keys keyboard को keyboard में तीन तरह के keys होते हैं alphabet keys number keys और special character keys alphabet keys जो है यह आपको इसमें letter मिल जाएंगे a से जड़ तक number keys में 0 से 9 तक कर number का यूज हम लोग इस number कीज से करेंगे और special character जो है कोई shine हो गया symbol हो गया जिसका special उपयोग है तो वो special character keys में आ जाएंगे अब यहां जो picture दिया हुए keyboard इसमें सभी buttons के नाम यहां indicate किया गया है arrow देके समझाया गया है वह आप लोग पढ़ोगे और सारे buttons को याद करोगे सारे buttons के spelling आप लोग को याद होना चाहिए अब सभी कीज के बारे में हम लोग next class में पढ़ेंगे